नमस्कर दूस्तों, स्वागात है आपका PharmaRox की YouTube Education Channel में तो आज की वडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करने वाले हैं My Chiro Tablet के बारे में तो हम जानेंगे ये टाबलेट के बारे में डिटेल में और सीखेंगे कि कौन से अलग-अलग अलग medical conditions को ठीक करने के लिए ये medication को हम use करते हैं जाने के उसके बारे में detail में basic सिखेंगे manufacture को हमें use, dose, price, working, side effect, warnings क्या रहेंगे contraindications क्या रहेंगे, drug-drug interactions क्या करती है और अगर ये medication आपको नहीं मिलती तो दूसरे कौन से alternative आप use कर सकते हैं तो detail में सिखते हैं आज के lecture के अंदर तो ऐसे समझे के आपको बहुत सारी दवायों के बारे में सिखना है medicines के बारे में सिखना है तो आप medicine course को join कर सकते हैं फार्मरोक्स के अब उपर तो ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं फिर हमारी mobile application को आप download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तब आते हैं topic pair समझते हैं my chiro tablet के बारे में तो ये ऐसे class का medication है कि जिसको हम health supplements के category के अंदर include करते हैं और ये जो medication है वो महिलाओ के अंदर specially जो बांजपन के problem होते हैं infertility related जो problems होते हैं उनको solve करने के लिए जो है वो खासकर हम use करते हैं तो उसके content के बारे में हम समझे तो ये film coated type के tablet है और उसके अंदर जो पहला ingredient है वो है D-chiro-ionositol है कि जो 150 mg जितना ये एक tablet के अंदर available होता है और जो दूसरा ingredient है वो है myo-ionositol है कि जो 550 mg जितना ये tablet के अंदर available है manufacture के यहाँ पर हम बात करें तो USV private limited जो उसके manufacture है और USV के बारे में मैं यहाँ पर आपको detail में बताओ तो ये एक Indian multinational pharmaceutical and biotechnology company है कि जो leading producer है इंडिया के अंदर metformin के कि जो anti-diabetic medication है और ये और भी बहुत सारे pharmaceutical and biotechnology product जो है वो manufacture करते हैं जिसकी head office जो है Mumbai में है तो अब बात करते हैं ये medication के use के बारे में तो सबसे पहले जो बांजपन का जो problem होता है especially reproductive age के अंदर जो infertility का जो problem होता है उसको solve करने के लिए medication को जो prescribe की जाती है दूसरा हम देखे तो जो PCOS या फिर जो PCOD है polycystic ovarian syndrome या फिर disease के जो patient होते हैं उनको ये problem ठीक करने के लिए ये medication जो prescribe की जाती है तिसरा हम देखे तो pregnancy conceive करने के लिए जो गर्बदारन करने के लिए काफी अच्छी ये medication मानी जाती है तो अगर कोई pregnancy प्लान कर रहा है और pregnancy नहीं रहते तो ये medication जो दी जाते के जिससे pregnancy रखने में जो ये वा काफी ज़्यादा आसानी रहती है फिर हम देखे तो जो ovalution cycle जो होता है उसको regular करने के लिए मतलब की जो ovalution को नियम मिद करने के लिए भी ये medication को जो प्रिस्क्राइब करते है उसके लाव उसका next use हम देखे तो जो reproductive health होती है मैलाव के अंदर उसको improve करने के लिए मतलब की जो प्रजनन स्वास्त में सुधार लाने के लिए भी my chiro tablet को जो प्रिस्क्राइब किया जाता है अब बात करते हैं उसके dose के बारे में कितने dose में ये medication को जो आपको use करने चाहिए तो एक tablet जो वो सूबह लेनी होती है एक tablet आप साम को या फिर रात को ले सकते हैं तो दिन में दो tablet जो वो लेनी होती है या फिर दिन में एक tablet भी आफ ले सकते हैं next समझे उसके price के बारे में तो अगर आप ये 10 tablet का pack जो पर्चेस करते तो उसकी price रहती around 338 रूपीज जितनी रहती है मतलब कि एक tablet की जो price ये around 34 रूपीज के आसपास रहती है फिर अब समझते हैं ये medication काम कैसे करती है तो जो especially reproductive health related जो problem होते हैं महिलाओ के अंदर बांजपन के जो problem होते हैं उसमें एक reason होता है कि उनके अंदर जो male hormones होते हैं उनका increase होना especially PCOS या फिर PCOD के अंदर ये symptoms देखे जाते हैं तो हमारी ये जो medication है वो क्या करती है कि जिसके अंदर जो D-chiro-ionositol जो है वो क्या करता है उसका level जो जैसे ही सरेर में बढ़ता है तो ये insulin की जो sensitivity जो है उसको improve करता है जिसके करन क्या होता है कि जो male hormones महिलाओ के अंदर जो बढ़ जाते हैं उनकी मात्रा जो हो कम होती है especially PCOS and PCOD के अंदर और जिसके करन उनका जो infertility के जो problem होता है वो sol होता है दूसरा देखे कि जो myo-ionositol है वो भी similarly काम करता है वो भी insulin की sensitivity जो है वो increase कर देता है कि जिससे जो hyper androgenism जो है उसका level जो हो कम होने लगता है जिसके करन जो menstrual cycle जो हो काफी ज़्यादा अच्छा हो जाता है और उसके करन जो fertility increase करने में ये medication जो हो काफी ज़्यादा आपको मदद करती है अब आगे जान लेते हैं उसके side effects के बारे में कि क्या ये medication कोई side effect करेगी या नहीं तो उसका answer है no कोई भी side effect नहीं करेगी बिकॉज ये proper health supplements के तोर पर यूज की जाती है कोई भी ऐसे harmful ingredient उसके इंदर नहीं कि जो आपको कोई side effect करेगी तो completely safe medication है यूज करने के लिए फिर आप बात करते हैं उसके warnings के बारे में तो warning ये रहेगी कि जब भी आप ये purchase करते हैं तो उसका जो label होता है वो आपको अच्छे से read करना होता है content को चेक करना तो उसके इंदर detailed content क्या है concept reader वगरा है दूसरे क्या additives उसके इंदर read किया है और उसमें से कोई भी ingredient की आपको allergy है तो आपको ये medication जो है वो use नहीं करने चाहिए contraindications के हम बात करें तो जो diabetes की जो medications होती है उसके साथ medication जो हो interactions करती है जैसे की मालों कि आप anti-diabetic medications भी ले रहे तो ये जो हमारी mychiro tablet है उसके इंदर रहा जो inositol है वो दोनों एक दूसरे के साथ drug-drug interactions करते हैं और जिसके करन क्या होता है कि आपका sugar level जो वो काफी ज्यादा कम हो सकता है तो ये खास दियान रखेंगे गर आप anti-diabetic medications ले रहे है तो ये medication लेने से पहले आपके doctor या फिर pharma assist को जरूर से consult करना चाहिए next हम देखे drug-drug interactions तो जितने भी anti-diabetic medications है उसके साथ आप कभी भी ये medication को combination में यूज ना करें तो ये खास दियान रखेंगे आप आप video को pause करके देख सकते है कौन से anti-diabetic drugs है अगर इन में से कोई भी medication आप ले रहे है तो उसके साथ my chiro tablet को use ना करें आगे समझते हैं दूसरे options क्या है alternative अगर आपको my chiro tablet नहीं मिलती या फिर इस से आपको जो ठीक नहीं हो रहा तो उसके updated version भी है दूसरे तो वो आप कौन से use कर सकते है जैसे कि NHS chiro करके आता है या पर आप देख सकते है कि जिसके अंदर d-chiro inositol तो है ही myo inositol तो है बड एक्स्ट्रा जो add किया है वो है n-acetyl systeen है zinc है l-methyl folate है या फिर उससे कुछ फरक नहीं पड़ रहा तो इसके भी option में दूसरा है वो है d-chiro plus करके है या पर आप देख सकते है कि जिसमें vitamin d3 है achievable tablet special या आती है तीसरा option है chiro cyst करके कि अगर किसको ovarian cyst related problem है polycystic ovaries का problem और उसके करन consume नहीं हो रहा तो उसके भी इस तरह के जो tablet साथ है जैसे में भी content आप देखो तो सभी के अंदर काफी similar content आपको मिल जाता है फिर यहाँ एक और option है myonin ford करके भी है तो यह भी आप use कर सकते हैं तो यह alternatives भी आपके साथ जो वो available है तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी दववयों के बारे में बीमारियों के बारे में तो medicine course को जरूर से join करे तो यह course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को आप डाउनलोड कर सकते हैं link जो है आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best